अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? I hope सब खैरियत से हैं। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Tandoori Chicken की Recipe और इसमें मैं आपको बताऊंगी कि आप विदाउट ओवन या Grill आप स्टोव पे ही कैसा यमी सा Tandoori Chicken रेडी कर सकते हैं। तो उसके लिए जो हमें Ingredients चाहिए वो नोट डाउन करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है 1 kg chicken, half cup yogurt, 1 teaspoon Chaat Masala Powder, 1 teaspoon Red Chili Powder, 1 teaspoon Garam Masala Powder and 1 tablespoon Coriander seed, 1 tablespoon Cumin seed. इन दोनों को मैंने रोस्ट करके क्रश कर लिया है। और Salt आप अकॉर्डिंग your taste ऐड करें। 1 tbsp Tandoori Masala और 1.5 tbsp Papaya Paste. Lemon Juice मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ 3.5 tbsp Lemon Juice. बड़ा लेमन थोड़ा बड़ा था, मैंने वो सारा ही इसमें इसका जूस निकाल लिया है। इसमें Tandoori Chicken में थोड़ा लेमनी फ्लेवर ज़्यादा हो तो बहुत अच्छा लगता है। तो 1 tbsp Ginger Garlic Paste and 1 tbsp Green Chili Paste. तो ये सिंपल से Ingredients हैं। एक बाउल में मैं इन सब Ingredients को इकट्ठा कर लूँगी और अच्छे से उसको मिक्स करके एक मैरिनेशन रेडी कर लेंगे। अगर आप बारबेक्यू करना चाह रहे हैं, लाइक अगर Grill पे आप इसको कुक करना चाह रहे हैं, तो Yogurt की क्वांटिटी आप हाफ़ करें। यहाँ पे मैंने हाफ़ कप Yogurt लिया है 1 kg chicken के लिए, तो फिर आप क्वार्टर कप Yogurt यूज़ करें, क्योंकि यहाँ पे तो मैंने स्टोव पे बनाना है तो जितना भी Yogurt होगा उसका वाटर जो है वो सारा अच्छे से ड्राई हो जाएगा। लेकिन अगर आप Grill पे बना रहे हैं, बारबेक्यू कर रहे हैं, तो क्वार्टर कप Yogurt लें 1 kg chicken के लिए, ताकि वो अच्छा सा पेस्टी सा थिक सा मैरिनेशन रेडी हो और वो सारा आपके चिकन के ऊपर चिपक जाए। क्योंकि अगर आप ज़्यादा Yogurt डाल देंगे तो वो ऑब्वियसली बाउल में तो Yogurt रह जाएगा और ऊपर से आप चिकन उठा के Grill पे रख के तो उसको Grill कर लेंगे तो सारे फ्लेवर जो हैं वो Yogurt में रह जाएंगे, तो चिकन इतना ज़्यादा फ्लेवरफुल नहीं बनेगा आपका। तो इसलिए इसको Yogurt की क्वांटिटी बारबेक्यू के लिए आप कम रखें। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा क्वार्टर टी स्पून ऐड किया है Yellow food color. ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आप ऐड करना चाहते हैं तो आप ऐड करें, अदरवाइज़ इसके बगैर भी आप बना सकते हैं। आ, कुछ लोग रेड फूड कलर भी ऐड करते हैं, अगर आप वो ऐड करना चाहते हैं तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। तो 1.5 teaspoon Olive oil add किया है मैंने। तो अब इसको अच्छे से मिक्स करके ये आप देखें कितना अच्छा मैरिनेशन हमारा रेडी हो गया है। अब इसमें मैं चिकन ऐड कर दूंगी और चिकन को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चिकन को मिक्स करके मैं इसको कवर करके ओवरनाइट फ्रिज में रख दूंगी। आप चाहें तो अगर आप रात में बनाना चाह रहे हैं तो आफ्टरनून में भी आप इसको मैरिनेट कर सकते हैं, लेकिन मिनिमम 4 टू 5 आवर्स आप इसको दें मैरिनेशन को, ताकि अच्छे से फ्लेवर्स चिकन में अब्जॉर्ब हो जाएं। तो अब मैं इसको नेक्स्ट डे कुक करूँगी और फिर आपको इसका नेक्स्ट डे कुकिंग प्रोसेस दिखाती हूँ। यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया है, अब इसको मैं कुक कर रही हूँ। सारा चिकन मैरिनेशन सारा बाउल से अच्छे से क्लीन करके आप इसमें डाल दें, क्योंकि सारे फ्लेवर्स तो इसी में होते हैं। तो अब इसको मैं हाई फ्लेम पे ही कुक करूँगी, क्योंकि इसके अंदर Papaya Paste हमने डाला हुआ है और ओवरनाइट मैंने इसको मैरिनेट किया था। तो हाई फ्लेम पे इसको मैं कुक करूँगी इतनी देर के चिकन और Yogurt जितना भी अपना वाटर रिलीज़ करे वो सारा अच्छे से ड्राई हो जाना चाहिए, सारा उसको चिपक जाए मसाला सा ड्राई होके। तो इतनी देर मैं इसको कुक करूँगी और हाई फ्लेम पे ये अच्छे से टेंडर भी हो जाएगा जितनी देर में सारा मॉइस्चर इसका ड्राई होगा। तो अच्छे से टेंडर हो गया। अब यहाँ पे इसका वाटर भी मॉइस्चर भी सारा कम्प्लीटली ड्राई हो चुका है। अब इसका मेथड ये है कि स्टोव पे इस तरह का कोई भी स्टैंड आप रख लें और उसके ऊपर इस तरह चिकन के पीसेस उठा के इस पर रख दें। अगर आपका गैस वाला स्टोव है तो मीडियम फ्लेम रखें और उसके ऊपर इस तरह का कोई भी स्टैंड रख लें। कोई बड़े साइज़ का अगर है तो आप बड़े साइज़ का भी स्टैंड रख सकते हैं। तो इस तरह सारे चिकन के पीसेस उसके ऊपर रख दें और टू मिनट्स के लिए एक साइड से, देन टर्न करके टू मिनट्स के लिए दूसरी साइड से उसको कुक कर लें। या इतनी देर आप उसको कुक करें कि जितना आपको कलर रिक्वायर्ड है, कितना आप डार्क कलर इसका रखना चाहते हैं। तो अच्छा सा गोल्डन ब्राउन सा कलर इस पे आ जाए, जैसा कि बारबेक्यू या Grill का चिकन का कलर होता है, उस तरह के इस पे स्पॉट्स आ जाएं तो तब इसको मैं इसके ऊपर से उठा लूँगी। तो अब इसको मैं कुक होने देती हूँ। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाऊँ इस तरह का कलर, ये देखें कितना अच्छा कलर आ रहा है। जिस जिस पीसेस पे कलर आ रहा है मैं उसको उठाती जा रही हूँ और और पीसेस मैं इस पे ऐड करती जा रही हूँ। इसी तरह करके मैं सारा चिकन को इस पर रोस्ट कर लूँगी। रोस्टेड सा इफेक्ट इस पर आ जाइए, देखें इस तरह का कलर। तो फिर आपको नेक्स्ट स्टेप दिखाती हूँ। यहाँ पे नेक्स्ट मैंने लिया है एक बाउल में सारा चिकन डाल लिया और उसमें मैंने चारकोल रखा है, उस पर थोड़ा सा एक दो ड्रॉप मैंने ऑयल डाले हैं। अब इसका मैं अरोमा इस पे दूंगी, ये स्मोक सा आ जाए, इसको कवर करके चार से पाँच मिनट तक रख दूंगी ताकि अच्छा सा अरोमा और स्मोकी इसमें अब्जॉर्ब हो जाए। तो ये मैंने अब इसको डिश आउट कर लिया है। आप देख सकते हैं इसकी फ़ाइनल लुक कितना यमी और टेस्टी रेडी हुआ है और आप इसका कलर चेक करें कितना अच्छा लग रहा है। तो कोई भी ये नहीं कह सकता कि आपने इसको बारबेक्यू या Grill नहीं किया, स्टोव पे बनाया है, कोई भी बिलीव नहीं करेगा। तो इतना टेस्टी ये बनता है क्योंकि स्मोकी फ्लेवर भी हमने इसको दे दिया और कलर भी आप देख सकते हैं बिल्कुल बारबेक्यू वाला आया है। तो I hope आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगी होगी, लाजमी ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया तो जल्दी से SUBSCRIBE करें और BELL ICON बटन को भी लाजमी प्रेस करें। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सा ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।